उत्तर प्रदेश सरकार का बजट सदन में पेश हो चुका है। सरकार का दावा है कि यह उनका पहला कदम है उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था को ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी की तरफ ले जाने का। यह अब तक का सबसे बड़ा बजट है। इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है लखनऊ विश्वविद्यालय के इकोनॉमिक्स विभाग के विभागाध्यक्ष और जाने माने अर्थशास्त्री प्रोफेसर एम के अग्रवाल जी। आइए हम इनसे बात करते हैं और इस बजट की बारीकियों को समझने की कोशिश करते हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्कार। बताएं।
सर, बजट आपने देखा, इसको लेकर आपकी त्वरित टिप्पणी क्या होगी?
देखिए, बजट विकासोन्मुखी तो है ही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। इन्होंने जो गैप्स पीछे छूटे हुए थे, क्योंकि कोई भी प्रक्रिया होती है उसको कंसोलिडेशन में समय लगता है, तो उसको देखते हुए जो कमी रह गई, मान लीजिए कि एक्सप्रेसवे बनाया तो उसके किनारे लॉजिस्टिक डेवलपमेंट छूटा हुआ था, बिना उसके विकास को आगे नहीं बढ़ाया जा सकता, उस पर इस बार फोकस किया है। दूसरा, बिजली के मामले में आत्मनिर्भरता, क्योंकि बिजली की मांग बहुत तेज़ी से उत्तर प्रदेश में बढ़ रही है। उसका कारण ये है क्योंकि उत्तर प्रदेश में विकास तेज़ी से हो रहा है, और जब विकास तेज़ी से होता है तो बिजली की मांग उससे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती है। तो उस पर आत्मनिर्भरता की तरफ बढ़ने के लिए दो उदाहरण मैं दूंगा। एक, किसानों के सोलर पंप पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है, जिसमें प्रधानमंत्री की स्कीम भी है। और दूसरा, एक नया इन्होंने कार्यक्रम शुरू किया है जो अब तक किसी ने नहीं सोचा था, वो है कि ग्रामीण सड़कों पर बाबू कल्याण सिंह के नाम पर उसको सोलर एनर्जी से आच्छादित करना, यानी कि सोलर लाइट से आच्छादित करना। और इसी क्रम में सोलर पर बहुत फोकस है। अगर आप उठा करके देखें तो जैसे बुंदेलखंड में भी ग्रीन एनर्जी का कॉरिडोर बनाना, तो ये सारी चीज़ें जो लेकर के जा रही हैं, एनर्जी उपलब्धता कराना, इसी प्रकार से मानव शक्ति को तैयार करना। आप उठा कर देखें, चाहे खेलो इंडिया हो, पचहत्तर जिलों में खेलो इंडिया सेंटर तैयार करना हो, चाहे खेल विश्वविद्यालय हो, चाहे आयुष विश्वविद्यालय हो, या इसी प्रकार से फॉरेंसिक साइंस इंस्टीट्यूट हो, या लॉ यूनिवर्सिटी की बात हो, तमामों इस तरह की जो चीज़ें हैं जो भारत के अन्य राज्यों को अपेक्षित हैं, यहाँ अपेक्षित हैं, एम बी बी एस की सीट बढ़ाना, एजुकेशन को हाईटेक करना, ये सारी चीज़ें जो आ रही हैं युवाओं को आकर्षित करेंगी और उत्तर प्रदेश को अग्रणी राज्यों में ले जाने में समर्थ साबित हो सकता है।
सर, आपने देखा होगा विधानसभा चुनाव में इस बार रोजगार का मुद्दा बहुत ज़्यादा उछला था। ये बजट इस मुद्दे को लेकर कितना आपको पॉजिटिव नजर आ रहा है?
देखिए, मुझे जो लगता है कि जिस प्रकार से इन्होंने ओडीओपी का जिक्र किया है और जिस प्रकार से निजी निवेश की बात आ रही है, तो मुझे लगता है कि रोजगार मुखी ये बजट हम कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि अभी सीएमआई की रिपोर्ट आई थी एक महीना पहले ही, तो उसमें कहा गया कि उत्तर प्रदेश सबसे कम बेरोजगारी वाला राज्य आज के दिन है। लोग उसको चैलेंज कर सकते हैं, लेकिन ये मानना पड़ेगा कि उत्तर प्रदेश की जो स्थिति है, आप कह सकते हैं कि उनके आय को और बढ़ाया जाना चाहिए, लेकिन बेरोजगारी आज उतनी बड़ी चुनौती नहीं थी जो कुछ वर्षों पहले तक हुआ करती थी। और जिस प्रकार का बजट है, मुझे लगता है कि बेरोजगारी कम करने में, रोजगार बढ़ाने में, एक शब्द में आगे जोड़ूं, रोजगार को और अधिक लाभान्वित करने में मुझे लगता है ये कड़ी साबित होगी।
सर, विपक्ष बार बार सरकार को घेरता है महिलाओं की सुरक्षा के मुद्दे को लेकर, कहते हैं कि यूपी में महिलाएं सुरक्षित नहीं है। आज भी आम आदमी पार्टी की तरफ से इसको लेकर ट्वीट किया गया। क्या बजट में कुछ ऐसे प्रोविजंस हैं जो महिलाओं के लिए फायदेमंद साबित हो सकते हैं?
अब मुझे लगता है कि जिस प्रकार से सुरक्षा की बात है, जैसे ग्रामीण एरिया में देखें, नाइट में भी अगर बिजली आपको मिल रही है, सीसीटीवी का जिस प्रकार से कर रहे हैं, अर्बन एरिया में जिस प्रकार से मॉडर्नाइजेशन कर रहे हैं और हर थाने में महिला एक कियोस्क की स्थापना करने की बात हो रही है, तो और सशक्तिकरण तो है ही है, जैसे मिशन शक्ति चौथे फेज में चल रहा है, तो मुझे लगता है इस ओर में एक ठोस प्रयास चल रहा है। और ये बात इसलिए उठती है क्योंकि महिलाओं का अभी तक ये रहा है कि उत्तर प्रदेश में दीनहीन स्थिति में थी, लेकिन अब मुझे लगता है उत्तर प्रदेश में महिलाओं की वो स्थिति नहीं है। एक इसका प्रमाण यह है कि सेक्स रेशियो जो पहले बहुत कम था, उसमें काफ़ी सुधार की अपेक्षा की जा रही है।
सर, हमारे देश की अर्थव्यवस्था ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी की तरफ बढ़ रही है, तीन ट्रिलियन डॉलर, और यूपी को वन ट्रिलियन डॉलर बनाने की बात की जा रही है। ये रास्ते कितने मुश्किल हो सकते हैं?
देखिए, रास्ते मुश्किल क्या कहें, ये तो चैलेंज वाला रास्ता ही है, इसीलिए इसकी चर्चा हो रही है। सामान्य पाँच परसेंट सात परसेंट ग्रोथ की बात अगर करते तो ये होता है कि एक सामान्य ग्रोथ की बात कर रहे हैं, लेकिन एक बड़ी छलांग लगाने की बात है। कोरोना ने इसको बाधित किया, नो डाउट, तो उस कमी को पूरा करते हुए मुझे लगता है कि अगर निजी निवेश को जितना आकर्षित कर सकते हैं, एक लाइनर अगर इसमें मैं कहूं, इनके बजट में सारी अच्छाइयां हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे सोशल डेवलपमेंट हो, चाहे वुमेन डेवलपमेंट हो, चाहे यूथ डेवलपमेंट हो, सारी स्कीम्स हैं। अब जो इनका लिटमस टेस्ट होना है, और मुझे लगता है उसमें सफलता प्राप्त करेंगे, क्योंकि तीन जून को ही इन्वेस्टर समिट में पचहत्तर हजार करोड़ की उम्मीद ये लेकर के आए हैं। इसी प्रकार से और इन्वेस्टर समिट होंगे, जितना ज़्यादा निजी निवेश ये ला पाएंगे वो इनकी सफलता की कहानी बनेगी।
तो ये थे प्रोफेसर एम के अग्रवाल जी, जिन्होंने हमें अर्थव्यवस्था, उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था और इस, आज के बजट की बारीकियों को समझाया। वीडियो जर्नलिस्ट विजय वर्मा के साथ आशीष त्रिपाठी, ईटीवी भारत, लखनऊ।